हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ चिकन करी की रेसिपी। और इस चिकन को फ्रेंड्स हम लोग ना तो इसमें टमाटर का यूज़ करेंगे, ना ही इसमें हम दही का यूज़ करेंगे और ना ही हम यहाँ पे चिकन को मैरिनेट करके रखेंगे। बहुत ही ईजी तरीके से बनाएँगे पर बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन के रेडी होगा। तो चलिए फिर चिकन बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। तो मैंने यहाँ पर देखिए चार टेबल स्पून के बराबर मस्टर्ड ऑयल ले लिया है। ऑयल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता डाल देंगे। फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आठ से दस करी पत्ता। करी पत्ता से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तीन मैंने यहाँ पे डाल दी है सूखी लाल मिर्च खड़ी वाली। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ तीन प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। तो प्याज की क्वांटिटी मैंने थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। प्याज डाल देंगे। अब हमें यहाँ पे प्याज को भुनना है। मतलब प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भुनेंगे मतलब प्याज का जो कलर है गोल्डन नहीं करना है, बस प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक हम यहाँ पे प्याज को भुनेंगे। तो जब तक प्याज भुनता है तब तक हम यहाँ पे एक मसाला रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने कटोरी ले लिया है, इसमें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक टेबल स्पून जीरा पाउडर, एक टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ यहाँ पे धनिया पाउडर, पूरा भर के एक टेबल स्पून मैंने लिया है। और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ डेढ़ टेबल स्पून चिकन मसाला। और डेढ़ टेबल स्पून मैं यहाँ पे डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर, ये कलर वाला रेड चिली पाउडर है। फिर उसके बाद डाला है मैंने गरम मसाला और उसके बाद डाला है मैंने one four teaspoon black pepper powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून डाला है मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो अब इसमें थोड़ा सा पानी मिला करके हमें इसका एक पेस्ट रेडी कर लेना है। जैसे मसाले हम लोग पीसते हैं ना, वैसा ही यहाँ पे पेस्ट रेडी कर लेंगे। देखिए इस तरीके का, बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है, थोड़ा सा गाढ़ा ही रखेंगे। तो सिर्फ थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर देखिए जो प्याज है वो भी भुन गया है, ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो बस इससे ज़्यादा प्याज को नहीं भुनना है। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ के जी चिकन को अच्छे से साफ़ कर लिया है। चिकन डाल देंगे। अब इसी समय सेम टाइम हमने जो मसाला रेडी करके रखा है वो मसाला डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी, बस ज़रा सा। तो ये पानी डाल करके अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। अब हमें यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ मसाले को यहाँ पे अच्छे से हम भूनेंगे। कम से कम 20 से 25 मिनट का टाइम लगेगा यहाँ पे मसाले को भूनने में। और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक देंगे और बीच-बीच में आप इसको बस चलाते रहें। और तब तक इसको जो आप चलाना है जब तक कि जो मसाला है वो अच्छे से भुन ना जाए। तो बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको ढक देंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रहेगा। मीडियम फ्लेम पर ही मसाले को हम भुनेंगे। तो देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है, अब इसको ढक देते हैं। ढक के अब यहाँ पे मैं 10 मिनट के बाद पैन का ढक्कन हटा रही हूँ। बीच में मैंने इसको एक बार चलाया था और फिर से मैंने ढक दिया था। और यहाँ पे देखिए 10 मिनट हो गए हैं। तो इसमें पानी वगैरह कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो चिकन है वो पानी छोड़ता है। तो देखिए बस इसको चलाते रहना है बीच बीच में।
इसको अच्छे से चला करके फिर से इसको ढक देंगे। और यहाँ पर 10 मिनट के बाद मैं फिर से पैन का ढक्कन हटा रही हूँ। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी ग्रीन चिली। तो मैंने यहाँ पे तीन ग्रीन चिली है जिसको बीच में से कट कर लिया है। और अब इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। यहाँ पे फ्रेंड्स मेन है चिकन को अच्छा मसालों के साथ भुनना। जितनी अच्छी तरीके से हम यहाँ पे चिकन को भुनेंगे मसालों के साथ, चिकन उतना ही ज़्यादा टेस्टी होगा। तो इसको यहाँ पे अच्छे से अब हम भुनेंगे, फिर से इसको हम ढक के रख देते हैं। तो अभी जो मसाले हैं वो अच्छे से नहीं भुने हुए हैं, तो अभी इसको फिर से हम भुनेंगे और कम से कम पाँच मिनट और इसको भुनेंगे चिकन को। और इसको अब ढक देते हैं। पाँच मिनट के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स मैं फिर से पैन का ढक्कन हटा रही हूँ और आप देख सकते हैं कि जो चिकन है काफ़ी अच्छे तरीके से भुन गया है। ऑयल बिल्कुल अलग हो गया है मसालों में से और काफ़ी ये ड्राई भी हो गया है पहले से। तो जो चिकन है वो अच्छे तरीके से भुन गया है। और आज सेवेंटी परसेंट चिकन तो फ्रेंड्स ये मसाला भूनते समय ही कुक हो जाता है। तो अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी, क्योंकि मैं यहाँ पर थोड़ी सी ग्रेवी वाली चिकन बना रही हूँ। अगर आप ड्राई चिकन बना रहे हैं तो आप इसमें पानी ना ऐड करें और पाँच से दस मिनट इसको आप ऐसे ही पका लें तो चिकन कुक हो जाएगा। अब इसको फिर से ढक देंगे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए और। और यहाँ पे फ्रेंड्स चिकन को पकाते हुए मुझे टोटल 40 से 45 मिनट हो गए थे। और देखिए यहाँ पर फाइनली जो चिकन है वो बन के रेडी हो गया है। तो अब मैं इसमें लास्ट में ऐड करूँगी फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। और मैं आपको दिखा देती हूँ कि जो चिकन है वो भी अच्छे से कुक हो गया है। ऐसा नहीं है कि चिकन कच्चा है, क्योंकि आधा चिकन, आधे से ज़्यादा चिकन तो मसाला भूनते समय ही कुक हो जाता है, क्योंकि हमने कम से कम 25 मिनट हमने इसको अच्छे से भुना है मसाले के साथ। तो देखिए जो चिकन अच्छे तरीके से कुक हो गया है। अब मैं लास्ट में इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा बटर। बटर डालने से फ्रेंड्स इसका जो टेस्ट तो बढ़ ही जाता है, साथ में चिकन का जो कलर है बहुत ही अच्छा आता है। आप इस टिप को ज़रूर अपनाइएगा। अगर आप कभी चिकन बना रहे हैं तो आप लास्ट में बटर ज़रूर ऐड करिएगा। देखिएगा चिकन का जो कलर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब लास्ट में इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा बटर। बटर डाल करके बस अब इसको ढक देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद फिर मैं आपको दिखाऊँगी कि चिकन जो है देखने में कैसा लग रहा है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बहुत ही ईजी तरीके से बनाया है मैंने। इसमें कोई बहुत स्पेशल मसाले नहीं ऐड किए हैं, ना मैंने इसमें टमाटर ऐड किया है, ना मैंने दही ऐड किया है, फिर भी जो चिकन होता है बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो आप इस चिकन की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसको ढक देते हैं अब। ढकने के बाद फिर मैं आपको थोड़ी देर के बाद दिखाती हूँ चिकन कैसा। और यहाँ पे पाँच मिनट के बाद देखिए मैं फ्रेंड्स ढक्कन हटा रही हूँ। आप देख सकते हैं चिकन का जो कलर है कितना अच्छा आया है, बहुत ही अच्छा इसका कलर आता है और खाने में तो ये गजब का टेस्टी होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों की रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट ज़रूर।